चलिए दोस्तों, जो जो जुड़ चुके हैं, अगर नोटिफिकेशन पहुंच चुकी है तो फटाफट जुड़िए। और फाइनली जो है ये वीडियो आ चुकी है हिस्ट्री की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल न्यू पैटर्न के आधारित। यहाँ जैसे देख पा रहे होंगे तो न्यू पैटर्न पर जो लेकर आया हूँ दोस्तों, जैसा कि 100 ऑब्जेक्टिव आपको पूछा जाएगा और यहाँ पर देखिए दोस्तों 50 का आपको आंसर देना है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना है अगर आप अच्छे मार्क्स लाना चाह रहे हैं तो हिस्ट्री में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक। चलिए सभी को ये शेयर कर दीजिए फटाफट, अपने फ्रेंडों को, अपने दोस्तों यारों को। चलिए शेयर कर दीजिए फटाफट। और एक नंबर क्वेश्चन को देखेंगे और सभी स्टूडेंट फटाफट जवाब दीजिएगा, बिना टाइम हम लोग वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए तो एक नंबर देखिए, हड़प्पा सभ्यता की मोहरें किस चीज़ की बनी होती है? तो हड़प्पा सभ्यता की मोहरें जो है वो किस चीज़ की बनी होती है? तो इसका राइट आंसर जो है दोस्तों क्या हो जाएगा? चलिए सभी कोई फटाफट जवाब दीजिए, वेरी गुड। तो यहाँ पर डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, नहीं सेल खड़ी, सेल खड़ी राइट आंसर यहाँ पर डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। सभी स्टूडेंट जवाब दीजिए फटाफट, वेरी गुड, सबका आ रहा है जवाब। चलिए बहुत अच्छा। अब देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि बनावली किस राज्य में स्थित है? बनावली किस राज्य में स्थित है? चलिए जवाब दीजिए सभी स्टूडेंट फटाफट जवाब बोलिए। चलिए तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर दो नंबर का जो राइट, सॉरी जी दो नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी को बोलिए। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा आप सभी का आ रहा है। तो बहुत सारे स्टूडेंट का गलत आ रहा है, तो देख लीजिए दो नंबर का ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। एक सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कवर करेंगे, सो, सो इसीलिए आप लोग बने रहिए। सभी कोई लाइव में अगर देख रहे हैं तो लाइव में बने रहिए और सभी का आंसर दीजिए। चलिए बहुत अच्छा आप सभी का जवाब आ रहा है। चलिए चलिए वेरी गुड, यहाँ पर राइट आंसर देखिए अभी तक जो है लाइक नहीं किए हैं और नहीं शेयर किए हैं। देखिए न्यू स्टूडेंट सब्सक्राइब कर लो, न्यू स्टूडेंट सब्सक्राइब कर लो। ये पार्ट टू है, पार्ट थ्री हिस्ट्री का मैं अपलोड कर रहा हूँ और ये पार्ट यानी दो कर चुका हूँ, ठीक है। ये थ्री है, पार्ट थ्री है, दो कर चुका हूँ। अब यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, लोथल किस नदी के किनारे अवस्थित है? लोथल किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। सी नंबर यानी भोगवा नदी के किनारे स्थित है। अब बढ़ते हैं, चलिए वेरी गुड, सबका जवाब आ रहा है और सभी कोई फटाफट जवाब देने की कोशिश करिए। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या बोला जा रहा है, सिंधु घाटी सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो किस धातु को जो है ज्ञान नहीं था? तो चार नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, उन्हें लोहा राइट आंसर हो जाएगा, लोहा, ठीक है। सी नंबर हो जाएगा, लोहा हो जाएगा यहाँ पर। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी का सही जवाब आ रहा है। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी को शेयर नहीं किया अभी शायद दोस्तों, शेयर कर दीजिए, बहुत अच्छा होगा आप सभी के लिए और मेरे लिए भी अच्छा हो जाएगा। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर देखिए अगला क्या बोला जा रहा है, छः नंबर देखेंगे दोस्तों, सॉरी पाँच नंबर क्या बोला जा रहा है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो पाँच नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी नंबर। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, सबका आ रहा है सही। चलिए बहुत अच्छा, चलिए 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 तो बताइए तो अब यहाँ पर देख लीजिए क्या है, कह रहा है क्वेश्चन क्या है, देख लीजिए फटाफट जवाब दीजिए आप सभी कोई। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, सबका तो जवाब आ ही रहा है। आप लोग कोशिश करिए, सब कोई सबसे पहले आप एक दूसरे से सबसे पहले कोशिश करिए। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा।
तो यहाँ जो दोस्तों छः नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर राइट आंसर यानी व्यापार में। हड़प्पा संस्कृति आधारित तो किस किसमें? तो व्यापार में, ठीक है। चलिए अब बहुत अच्छा, आप सभी का भी सही जवाब आ रहा है। यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर क्या, सात नंबर, हड़प्पा सभ्यता के लोग किसकी उपासना करते थे? तो हड़प्पा सभ्यता के लोग जो है किसकी उपासना करते थे? तो यहाँ पर जवाब दीजिए, क्वेश्चन नंबर राइट आंसर जो हो जाएगा देखिए सात नंबर का। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी का सही आ रहा है, यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। सात नंबर का सी नंबर यानी मारित देवी की पूजा करते थे यानी उपासना करते थे। चलिए अब देख लेते हैं आगे प्रश्न की ओर। तो यहाँ पर दोस्तों आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है देखिए, हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या था? तो हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप जो है दोस्तों क्या है दोस्तों, आठ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, यानी क्या हो जाएगा, शहरी सभ्यता है, शहरी सभ्यता, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या, नौ नंबर की ओर। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो नौ नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर राइट आंसर यानी क्या हो जाएगा, मोहनजोदड़ो हो जाएगा, मोहनजोदड़ो। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। चलिए देखिए दस नंबर देखिए, चलिए सभी जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर दस क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज किसने की? तो हड़प्पा सभ्यता सर्वप्रथम जो खोज की थी वो किसने की थी? राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी आ, क्या हो जाएगा, दयाराम साहनी ने की थी, ठीक है, दयाराम साहनी। अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहे कि हड़प्पा सभ्यता किस नदी के किनारे अवस्थित है? हड़प्पा सभ्यता जो किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर जो है दोस्तों यानी ग्यारह नंबर का ए नंबर हो जाएगा, यानी रावी नदी के किनारे हड़प्पा स्थित है, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है, बारह नंबर। चलिए सभी जवाब दीजिए, वेरी गुड, बहुत अच्छा आप सभी का जवाब आ रहा है। देखिए मौर्य वंश की संस्थापक शासक कौन था? मौर्य वंश का संस्थापक शासक कौन था? तो दोस्तों यहाँ पर बारह नंबर का क्या हो जाएगा, तो बारह नंबर का सी नंबर हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर यानी चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी का सही जवाब रहा। आप देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह, चलिए सभी फटाफट जवाब लिए, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए जी, क्या है, क्षेमेंद्र की रचना कौन सी है? क्षेमेंद्र की रचना कौन कौन सी है? तो यहाँ पर तेरह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो तेरह का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, Brihat Katha Manjari, Brihat Katha Manjari right answer C number होगा। चलिए चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है, देखिए इंडिका किसकी रचना है? तो चौदह नंबर इंडिका किसकी रचना है? तो यहाँ पर जवाब बोलिए क्वेश्चन नंबर चौदह का। चलिए बहुत अच्छा, तो चौदह नंबर का जो राइट आंसर होगा ए नंबर यानी मेगास्थनीज, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी का सही जवाब आ रहा है। अब यहाँ पर देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर क्या है, पंद्रह नंबर। तो पंद्रह नंबर देखिए, धम्म की शुरुआत किस शासक ने किया? धम्म की शुरुआत जो किस शासक ने किया, तो काफी आसान सी क्वेश्चन है और आप सभी को पता भी होना चाहिए। तो राइट आंसर यानी बी नंबर जगह अशोक ने किया, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर क्या है, सोलह नंबर, किस गुप्त शासक को लिच्छवी दोहित्र कहा जाता है? किस किस गुप्त शासक को लिच्छवी दोहत्र शासक कहा जाता है? तो यहाँ पर सोलह नंबर का सोलह नंबर का राइट आंसर जो है ए नंबर यानी समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर सत्रह नंबर, सत्रह नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि गुप्त काल में हस्त सोना का प्रदान को क्या कहते हैं? तो गुप्त काल में हस्त सोना का प्रदान को क्या कहते हैं? तो सत्रह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चलिए बहुत अच्छा, सत्रह नंबर का सी नंबर होगा, ठीक है, सी नंबर यानी महापुलीपति, महापुलीपति राइट आंसर सी नंबर होगा। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर देखिए क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन महिला संत थी? निम्न में से कौन जो महिला संत थी? तो अठारह नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चलिए बहुत अच्छा, अठारह नंबर का डी नंबर हो जाएगा, यानी इनमें से सभी हो जाएगा, इनमें से सभी, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखेंगे दोस्तों। चलिए सभी कोई फटाफट जवाब बोलिए, समुद्रगुप्त की तुलना किस यूरोपीय शासक से की जाती है? तो समुद्रगुप्त की तुलना यूरोपीय किस यूरोपीय शासक से की जाती है? तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ए नंबर यानी नेपोलियन हो जाएगा, Napoleon right answer A number होगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर बीस नंबर की ओर। तो बीस नंबर क्या बोला जा रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु कब हुई थी, नहीं कहाँ हुई थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु जो हुई थी दोस्तों कहाँ हुई थी? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, देख लीजिए यहाँ पर अच्छी तरीके से। तो बीस नंबर का जो राइट आंसर है बी नंबर यानी श्रवण बेलगोला राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, श्रवण बेलगोला। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है एक, देखिए सभी कोई फटाफट जवाब दीजिए। यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, इक्कीस, इक्कीस नंबर, चंद्रगुप्त मौर्य किस धर्म को मानता था? तो चंद्रगुप्त जो है किस धर्म को मानता था? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो इक्कीस नंबर का राइट आंसर जो है दोस्तों सभी कोई बोलिए, वेरी गुड वेरी गुड, सबका जवाब आ रहा है। तो यहाँ पर सी नंबर हो जाएगा, यानी चंद्रगुप्त मौर्य जो है किसको मानता था? तो जैन धर्म को मानता था, ठीक है। बाईस नंबर का राइट आंसर सॉरी इक्कीस नंबर का ए सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या देखेंगे दोस्तों, बाईस नंबर। बाईस नंबर क्या बोला जा रहा है, देखिए अशोक किस वंश को मानता था? तो अशोक जो है किस वंश को मानता था? इसका सही जवाब कौन सा हो जाएगा बाईस नंबर का। चलिए सभी कोई जवाब दीजिए। चलिए वेरी गुड वेरी गुड, सबका सही आ रहा है। बाईस नंबर का ए नंबर यानी बौद्ध धर्म को मानते थे, ठीक है, बौद्ध धर्म हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईस नंबर, तेईस नंबर देखिए, मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन था? तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा आ जाएगा? चलिए वेरी गुड, डी नंबर यानी क्या जाएगा, बृहद बृहद्रथ, बृहद्रथ राइट आंसर यहाँ पर डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा, आप सभी को सही जवाब दे रहे हैं। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, चौबीस नंबर, वासुदेव कृष्ण किस वंश के थे? वासुदेव कृष्ण किस वंश के थे? तो चौबीस का राइट आंसर क्या होगा, सी नंबर यानी क्या जाएगा, वीरशन, वीरसिन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वीरसनी राइट आंसर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखेंगे पांच नंबर, देखिए क्या बोला जा रहा है, पांच पांडवों में सबसे बड़ा कौन था? पांच पांडवों में सबसे बड़ा कौन था? तो पच्चीस का क्या हो जाएगा, सी नंबर राइट आंसर यानी युधिष्ठिर हो जाएगा, युधिष्ठिर, ठीक है, युधिष्ठिर। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर, तो सभी स्टूडेंट जवाब दीजिएगा। छब्बीस नंबर क्या देखिए, पंचाली किसका उपनाम था? पंचाली जो है किसका उपनाम था? तो छब्बीस का क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, नहीं द्रौपदी, द्रौपदी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर, क्या बोला जा रहा है, सभी कोई जवाब दीजिए फटाफट। तो संकर्षण किसका दूसरा नाम था? संकर्षण जो है दोस्तों किसका नाम था, दूसरा नाम था, तो इसका सही जवाब जो है सत्ताईस नंबर का, तो बी नंबर यानी बलराम राइट आंसर हो जाएगा, बलराम, ओके। चलिए बहुत अच्छा, अब आगे की ओर बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की ओर। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, भीष्म पिता पितामह का मूल क्या नाम था? भीष्म पितामह का मूल नाम क्या था? तो यहाँ पर अट्ठाईस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए सभी स्टूडेंट बोलिए, अट्ठाईस नंबर का सी नंबर हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा? देवव्रत हो जाएगा, देवव्रत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर उनचालीस उनतीस की ओर। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या बोलते हैं? सबसे पहले अवतारवाद सिद्धांत का निरूपण कहाँ से किया गया? सबसे पहले अवतारवाद सिद्धांत का निरूपण कहाँ से किया गया? तो उनतीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? चलिए बहुत अच्छा, तो उनतीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, नहीं भगवत गीता राइट आंसर हो जाएगा, भगवत गीता। ओके चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर क्या हो रहा है? तीस नंबर कह रहे कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई? तो महाभारत की रचना जो हुई थी वो किस भाषा में हुई है? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा? तीस नंबर का, तो सी नंबर, तीस नंबर का ए नंबर हो जाएगा, संस्कृत भाषा में हुई है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि भगवत गीता का उपदेश कहाँ दिया गया था? भगवत गीता का उपदेश कहाँ दिया गया है? तो इकतीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर यानी कुरुक्षेत्र के मैदान में, कुरुक्षेत्र के मैदान में राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या बोला जरा देखिए, सभी कोई फटाफट जवाब दीजिए। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या दोस्तों यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाए बी नंबर यानी अठारह, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, सभी कोई फटाफट बोलिए, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था दोस्तों कहाँ हुआ था? तो इसका तैंतीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर यानी कपिल वस्तु के लुम्बिनी में, कपिल वस्तु के लुम्बिनी में राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या बोला जा रहा है पर कह रहा है कि महावीर के पार्श्वनाथ के सिद्धांतों का नया सिद्धांत जोड़ा, तो क्या जोड़ा था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर चौंतीस नंबर का क्या हो जाएगा? चलिए सभी स्टूडेंट जवाब बोलिए, तो यहाँ पर चौंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, यानी ब्रह्मचर्य हो जाएगा, ब्रह्मचर्य। ओके चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या बोला जा रहा है देखिए, श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से? तो पैंतीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी नंबर यानी क्या हो जाएगा? जैन धर्म से, ठीक है, जैन धर्म से हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुके हैं, त्रिपाठिक किस धर्म से संबंधित है? त्रिपाठिक किस धर्म से संबंधित है? तो छत्तीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर यानी बौद्ध धर्म से संबंधित है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर क्या है? सैंतीस क्या बढ़ रहा है? आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? तो आर्यों की सभ्यता किस नाम से जानी जाती है? चलिए सभी को जवाब दीजिए, तो इसका राइट आंसर यानी वैदिक, राइट आंसर सी हो जाएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर क्या बढ़ेंगे, यानी आगे क्या होगा, यानी छः सैंतीस के बाद अड़तीस क्वेश्चन की ओर देखते हैं। चलिए तो यहाँ पर देखिए अड़तीस नंबर आ चुकी है, क्या बोला जा रहा है? आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? तो आर्यों का सबसे प्रमुख पशु कौन था? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा क्या हो जाएगा? चलिए वेरी गुड, तो यहाँ पर राइट आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों? अड़तीस नंबर का ए नंबर यानी गाय, ठीक है, गाय। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर क्या है? ऑर्थो ऑर्थो का प्रिय पेय क्या है? प्रिय पेय क्या था? तो ऑर्थो का प्रिय पेय क्या था? इसका उनचालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए नंबर हो जाएगा, नहीं सोमरस हो जाएगा, सोमरस। ओके चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस क्या बोला जा रहा है देखिए, महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त कहाँ हुआ था? तो चालीस नंबर का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, देख लीजिए आप लोग अच्छे तरीके से। तो सी नंबर हो जाएगा, नहीं कुशीनगर हो जाएगा, कुशीनगर, ओके कुशीनगर। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि नूरजहाँ का असली नाम क्या था? तो नूरजहाँ का असली नाम क्या था? तो इकतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी नंबर हो जाएगा, यानी मेहरून निसा हो जाएगा, मेहरून निसा, ठीक है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। सभी स्टूडेंट फटाफट जवाब बोलिए। चलिए वेरी गुड, बहुत अच्छा। आप लोग शेयर कर दीजिए, जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो लाइक करके जो है सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह के हम लोग जो है और पांच सेट लेकर के आने वाले हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर क्या बोला जा रहा है, आईने अकबरी के लेखक कौन थे? तो आईने अकबरी के लेखक कौन थे दोस्तों? तो यहाँ पर बयालीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, यानी अबुल फजल हो जाएगा, अबुल फजल, ओके। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस क्या बोला जा रहा है, देखिए तंबाकू का सेवन किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तंबाकू का सेवन जो किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तो इसका तैंतालीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, जहांगीर ने लगाया था, ठीक है, जहांगीर हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, चौवालीस नंबर प्रश्न को देखिए क्या बोला जा रहा है, आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो इसका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, नहीं पांच भागों में विभक्त है, ओके दोस्तों। चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या बोला जा रहा है, आईने अकबरी में अकबर के काल में कितने सूबों का वर्णन है? तो दोस्तों पैंतालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी नंबर हो जाएगा, नहीं बारह है, बारह राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या बोला जा रहा है, भारत आने वाले पहले बाबर कहाँ शासक, में भारत आने आने से पहले बाबर कहाँ का शासक था? तो इसका राइट आंसर छियालीस नंबर का क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, फरगना का शासक था, ठीक है। चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस क्या बोला जा रहा है, अकबर ने टोडरमल को दीवान अशरफ कब नियुक्त किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सैंतालीस नंबर का, तो ए नंबर यानी पंद्रह सौ बिरासी हो जाएगा। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, सभी को इस फटाफट जवाब बोलिए। क्वेश्चन नंबर क्या है, अड़तालीस नंबर, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? तो औरंगजेब ने अपना जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया? तो अड़तालीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी दक्षिण भारत में जो है बिताया था, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर उनचास क्या बोला जा रहा है, भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? तो भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर उनपचास नंबर का क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा, बाबर, सॉरी ए हो जाएगा, नहीं बाबर राइट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पचास क्या बोला जा रहा है दोस्तों, कह कि अकबर ने दीवान इलाही कब शुरू किया था? तो अकबर ने दीन इलाही कब शुरू किया गया था? तो इसका राइट आंसर आप लोग को कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। और अगर आप इसका आंसर देखना है तो कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट करना, आप लोग को वहाँ पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोस्तों आप, आप लोग को जो है वीडियो कैसा लगा, और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर आप लोग पीडीएफ लेना चाह रहे हैं तो दोस्तों पीडीएफ के लिए आप सभी को यहाँ पर नंबर दे दे रहा हूँ, seven nine zero three two eight eight six eight एट नाइन। तो सेम सेम इसी तरह पीडीएफ अगर लेना चाह रहे हैं दोस्तों, यानी आप अपने मोबाइल में 500 ऑब्जेक्टिव का, तो दोस्तों आप लोग ले सकते हैं, सभी सब्जेक्ट का उपलब्ध है। लेकिन आप लोग को जो है दोस्तों क्या करना पड़ेगा, एडमिशन करना पड़ेगा। आप लोग बहुत सारे फ़ोन करके पूछते हैं कि एडमिशन क्या होगा, मुझे पीडीएफ चाहिए। तो देखिए एडमिशन दो सौ पचास रुपये का ऑनलाइन पे करना पड़ता है, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम से, तब जा कर के आपको पीडीएफ दी जाएगी। आप लोग अगर सक्षम है देने के लिए तो आप लोग कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप से आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग फालतू का कॉल नहीं करना है, ठीक है दोस्तों।